राश्ट्रियो pledate core यानने ANCAC unity और discipline के लिए जाना जाता है स्कूल और कोलेज के विध्यारतियों को ANCAC के तरहत सेना की जवानों द्वारा ट्रेनिंग भी जाती है जबरबूर की केंदे विध्यारत के में 5 दियों सिए ANCAC कैम्प का आईजुन किया गया सेना के अधिकारों ने बताए कि यह कैम्प हर साल 10 दिनों के लिए आयजुद किया जाता है लेकिन इस पर कोविट के चोलते हैं इसे 5 दिनों का किया गया है इस कैम्प के माधियम से सर्टिफिकेट बी और सी के लिए होने वाले एक्जाम के लिए विध्यारतियों को में आर्मी जॉइन करना जाते हैं उन्हें एंसेसी के माधियम से काफी लाब हुनता है एंसेसी के च्छात्र समार्जिक स्तर पर भी कारियों में बढ़ चुड़कर हिस्सा लेकर कारी करते हैं जबर्पूर से वाजुद खान की रिपोर्ट माले है जदियों से अपने इसको अपने कूं से पाला है कि इन फरदीरानी है सल्टार दिबाले है सब्सक्राइब आपने को न से पाला है है प्रेश एक जिन अच्ट एंटर अपने जबाला है अच्ट एक एन अच्ट एंटर एंटर इस तरह से इंट इस पो लास्ट एलिटी ग्रांव जाहिन यह जो CETC Combined Annual Training Camp 11 जो कि 1MP Armored Squadron NCC के द्वारा गेंदे विद्याले GCF No.1 में आयुचित किया जा रहा है जैसे कि हम जानते हैं कि करोना के कारण पहले ही जो कैम्प से 10 दिवसी हुआ काते थे परतु अब इनका जो डियोरेशन है 5 दिवसी कर दीका है जिसमें कि B.E.M.C. Certificates में जो कैड़ेट्स पैट रहे हैं उनकी एक्जैम्स की तियारी करवाना हमारा प्रमुकुद्देश है जिसमें कि हम कैड़ेट्स को वैबन ट्रेनिंग, ड्रिल, एवम इसके साथ साथ हम उनकी परस्नलिट डिवलोप्मेंट को लिए काफी फोकस कर रहे हैं ताकि कैड़ेट्स इन एक्जैम्स को अच्छी से फेस कर सकें एवम भविश में इंडियन आर्मी को जोईन करने का अपना सपना सकार कर सकें मैं लेटिनेंट डॉक्टर जस्पाल सिंग बगगा